Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके लिए एक स्पेशल Pastry cake की Receipe लेकर आई हूँ, जिसको बनाना बहुत आसान है। कोई Chocolate हम इसमें नहीं यूज़ करेंगे और सिर्फ 10 मिनट में हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। हमें बिल्कुल इसको बेक नहीं करना है, एकदम झटपट बनने वाली Pastry है ये। आप इस Receipe को न्यू ईयर पर ज़रूर ट्राई करें। इसके लिए मैंने यहाँ एक ओरियो का पैकेट ले लिया है। ये थर्टी रुपीज़ का जो पैकेट आता है वो है। आप दो छोटे पैकेट भी यूज़ कर सकते हैं और चार Bread के पीसेस ले लिए हैं। सबसे पहले पैकेट को हम खोल लेते हैं। सारे बिस्किट मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये चार Bread के पीसेस लिए हैं। एकदम फ्रेश Bread हमें यूज़ करनी है ताकि Pastry एकदम सॉफ्ट बने। इनको हम साइड में रख देंगे। यहाँ मैंने एक कटोरी और एक नाइफ़ ले लिया है। एक बिस्किट को इस तरीके से लेंगे और अलग करके इसकी क्रीम को हम कटोरी में निकाल देंगे चक्कू की हेल्प से, और जो बिस्किट है उसको हम साइड में रखते जाएंगे। इस तरीके से सारे बिस्किट की क्रीम हम अलग कर देंगे और बिस्किट को अलग रखते जाएंगे। सारे बिस्किट मैंने अलग कर लिए हैं और ये क्रीम भी अलग कर ली है। बहुत आसान है, सिर्फ दो मिनट लगेंगे इसमें। इसके बाद जो बिस्किट है इसको ग्राइंडर में डालेंगे और इसका हम पाउडर बनाएंगे। ये मैंने जार ले लिया है और इस तरीके से तोड़ तोड़ के हम सारे बिस्किट डाल के इसका पाउडर बना लेंगे। ये पाउडर बनकर एकदम तैयार है। इस तरीके का पाउडर हमें बनाना है। इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। जो पाउडर बनाया है उसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। आधा हम साइड में दूसरी कटोरी में निकाल कर रख देंगे जिसको हम डेकोरेशन में यूज़ करेंगे। और ये जो पाउडर लिया है इसमें मैंने तीन बड़े चम्मच दूध डाल दिया है। बॉइल्ड दूध मैंने इसमें डाला है ठंडा करके। थोड़ा थोड़ा दूध हम इसमें डालेंगे और तीन बड़े चम्मच दूध मैं इसमें और डालूँगी। और ये एकदम परफेक्ट है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एकदम स्मूथ सा बैटर हम इसका तैयार करेंगे। ये स्मूथ सा बैटर तैयार कर लिया है, ये एकदम परफेक्ट है। इसको हम साइड में रख देंगे और उसके बाद हम यहाँ शुगर सिरप तैयार करेंगे। दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ शुगर ले लिया है। पाउडर शुगर मैंने यहाँ लिया है। वन फोर्थ कप इसमें पानी डालकर इसका हम सिरप तैयार कर लेंगे। ये एकदम तैयार हो चुका है। चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको साइड में रखेंगे और जो क्रीम है उसमें तीन बड़े चम्मच मैंने यहाँ दूध डाल दिया है। वन एंड हाफ टेबल स्पून इसमें मिल्क पाउडर डाला है और इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। बड़े बर्तन में इसको हम निकाल लेंगे ताकि ये इजीली और जल्दी से बन जाए। इस तरीके से ये बहुत इजीली विप्ड हो जाएगी। इसको हमें लगातार चलाते रहना है। दो से तीन मिनट में ये एकदम तैयार हो जाएगी। इस तरीके की एकदम स्मूथ सी क्रीम हमें तैयार करनी है।
और ये एकदम तैयार है। इसको हम यहाँ इस तरीके से एक Bread ले ली है और नाइफ़ से इसकी जो साइड्स हैं उसको हम अलग कर देंगे। सारे साइड्स हमें अलग कर देने हैं। चारों Bread मैंने इस तरीके से साइड्स अलग करके तैयार कर ली है। उसके बाद मैंने यहाँ एक प्लेट ली है। प्लेट पे थोड़ा सा हम जो बैटर हमने तैयार किया था बिस्किट वाला वो लगा लेंगे और उसके बाद इस पर Bread रख देंगे कि Bread इजीली स्टिक हो जाए। उसके बाद टू टेबल स्पून यहाँ मैंने शुगर सिरप डाल दिया है कॉर्नर्स पे और अच्छे से हमें शुगर सिरप डाल देना है। उसके बाद पेस्ट मैंने यहाँ डाल दिया है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। वन टेबल स्पून इनफ है। उसके बाद दूसरी Bread स्लाइस रख दी है और सेम प्रोसेस करना है। उसी तरीके से सबसे ऊपर की जो Bread है उस पर भी हम ये बिस्किट वाला पेस्ट लगा देंगे और साइड से भी हम अच्छे से इसको कवर कर देंगे। चारों साइड हमें अच्छे से कवर कर लेनी है पेस्ट से और ये बहुत इजीली कवर हो जाएगी। ये एकदम तैयार है। फिर वाइट वाली जो क्रीम है वो हम इस पर स्प्रेड कर देंगे और जो पाउडर हमने अलग रखा था डेकोरेशन के लिए उसको हम पहले साइड में अच्छे से लगा देंगे। उसके बाद हम क्रीम को स्प्रेड करेंगे। स्पून से ये बहुत इजीली लग जाएगा पाउडर। क्रीम को अच्छे से स्प्रेड करने के बाद स्पून से इस तरीके से साइड में पाउडर से डिज़ाइन कर देंगे और फिर डेयरी मिल्क के जो शॉर्ट्स आते हैं उसको मैंने यहाँ लगा दिया है डेकोरेशन के लिए। ये बिल्कुल ऑप्शनल है और ये एकदम तैयार है हमारी Pastry. ये खाने में इतनी लाजवाब है, सिर्फ पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। बिना गैस जलाए हमने ये Pastry तैयार की है और आप इसको खाकर बता ही नहीं सकते कि इसको हमने बिना बेक करे तैयार करा है। सिर्फ पंद्रह मिनट में। आप किसी भी ओकेजन पे इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, न्यू ईयर पे, क्रिसमस पे या किसी बर्थडे पार्टी के लिए, और अपना Experience मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, Channel को सब्सक्राइब करें, अपना Experience मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.